नमस्कार दोस्तों आउ सीखो चैनल में आपका स्वागत है आज हम यह डबल बाडर बनाना सीखेंगे आए देखते हैं यह कैसे बनेगा आप दो रंका उन लीजे एक जिससे आपका स्वाटा बनना है वो और एक एक्स्ट्रा कोई भी कलर या तो कोई भी कलर ले देजे इसमे एक गाठ लगा देजे और अब सलाई को इस गाठ के ऊपर रखिए और जैसे आप फंदे डालती है वैसे फंदे डालिए इसको बहुत खीचना नहीं है इसको धीला ही रखिए और जैसे फंदे डालती है वैसे फंदे डाले आपको सलाई में आपको सलाई में जितने फंदे चाहिए उतना फंदा पड़ेगा पहला फंदा सीधा बुने और अब ये जो उन है इसको दूसरी ओर कर दीज़े फिर सभी फंदे सीधे बुने सामने से सीधा और पीछे से उल्टा बुनते हुए छे या आठ लाइन त्यार कर ले हैं आगे से सभी फंदे सीधे बुन दिये गए हैं और अब पीछे से सभी फंदे उल्टे बुने जाएगे और इस तरह सीधा और उल्टा बुनते हुए छे लाइन या फिर आठ लाइन कम्प्लेट कर ले हैं सीधा उल्टा बुनते हुए यह मैंने छे लाइन कंप्लीट कर लिया है आप चाहे तो चार लाइन चाहे तो छे लाइन चाहे तो आठ लाइन कितना भी बना सकते हैं और अब खोला जाएगा यह जो दूसरे रंका उन्हें उसमें धीरे से डालिए और यह सारे फंदे खुलते चले जाएगा इसी तरह करते हुए यह सारा खीच लिए सारे फंदे खुल लिए यह हमारे सारे फंदे खुल गया है अब आप कोई पतला सलाई लीजे और सभी फंदे चड़ा लेजे इस सलाई पर सभी फंदे चड़ा लेजे यह मैंने सारे फंदे सलाई पर चड़ा लिया है अब इसको उल्टे की तरफ से उल्टा फंदा जो है वह उपर आ जाएगा यह मैंने छे लाइन बुना है तो मेरा यह अब आप कोई आप कोई आप कोई आप फोल्ड करने पर इतना चोड़ा हो रहा है अगर आप आठ लाइन बुढ़ेंगे तो थोड़ा और यह और चोड़ा होगा और अगर चार लाइन बुढ़ेंगे तो थोड़ा यह पतला होगा तो आपको जैसे भी जितने की आप शकता हो उतना लाइन बुन लें और अब एक एक फंदा दूसरी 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 दू दोनों को लेते हुए उल्टा इसी तरह आप पूरी लाइन एक एक फंदे लेते हुए और उल्टा बुनते हुए पूरी लाइन कम्प्लेट कर लाइए देखिए फ्रेंड्स दोनों सलाईयों से एक एक फंदा लेकर बुनते हुए मैंने ये बॉर्डर त्यार कर लिया है डबल बॉर्डर उल्टे की तरफ से तो अगर आपको मेरा ये बताना अच्छा लगा हो तो आप इसे अपने स्वेटर में बनाएए अब इसके उपर आप जो है चाहें तो डिजाइनर बॉर्डर या फिर जो भी आपको बनाना हो इसके उपर आप बना सकते हैं चाहें तो एक उल्टा एक सीधा वाला बॉर्डर कुछ भी बना सकते हैं तो अगर आपको मेरा ये बताना अच्छा लगा हो तो इसे आप अपन कीजे, कमेंट जरूर लिखे, धन्यवाद.